आईपील के पंद्रवे सीजन का आगास हो गया है। एक सो इकतिस रन ही बनाए। चन्ने को यहां तक पहुँचाने में सबसे एहम रोल निभाया। पूर्व कप्तान महिंडर सिंग धोनी ने जिन्होंने नाबाद 50 रनों की शांदार पारी खेली। माही जब बल्लेबाजी करने आये तो मैदान पर दरशक धोनी धोनी चिल्ला रहे थे। इस वक्त पूरा स्टेडियम धोनी के शोर से गूंज उठा था। हालाकि धोनी के अलावा CSK का कोई और बल्लेबाज कुछ कमाल नहीं दिखा पाया। जिसकी वज़ा से चन्नाई कोई बड़ा स्कोर नहीं बना पाई और कॉलकाता ने इस आसान से लक्ष को 9 गेंद पहले हासिल कर लिया। केक्यार के लिए सबसे ज्यादा 44 रन सलामी बल्लेबाज अजिन के रहाने ने बनाए। इस जीत से कॉलकाता का आत्मिश्वास्त काफी बड़ेगा। कॉलकाता ने बड़ी आसानी से इस मैच में जीत हासिल की और चन्नाई को चारो खाने चित कर दिया। कॉलकाता की जीत की बारत लिखने की शुरुआत उनके गेंदबाजों ने की जिसने चन्नाई को बड़ा स्कूर खड़ा नहीं करने दिया। कॉलकाता के गेनबाजों ने चन्नई को शुरुवात में ही कई जटके दिये जिससे टीम का बड़ा स्कोर करने की उमीद खत्म हो गई धोनी की शांदार पारी के दम पर किसी तरह चन्नई ने 131 रन बनाए केके आर की ओर से उमेश यादव ने 20 रन देकर दो विकिट लिये और मैं नौफदा मैच का अवार्ड भी मिला गेनबाजों के बाद कॉलकाता के बल्लेबाजों ने भी अच्छा प्रदर्शन किया ग्वेंकटेश अईयर और अजिंकी रहाणे की अच्छी साचेदारी ने केके आर की जीत की नीव रखती थी चन्नई ने बीच में कुछ विकिट लिये लेकिन कप्तान श्रीयश अईयर अंथ तक्टिके रहे और टीम को जीत दिला कर ही लोटे वहीं धोनी के कप्तानी छोडने के बाद जड़ेजा को चन्ने सुपर किंग सी कमान सौपी गई थी वो चन्ने के तीसरे कप्तान है इसते पहले सुरेश रैना भी कुछ समय के लिए सीयक्स्की की कप्तानी कर चुके है इसहार के साथ कप्तान जडेजा पराबॉर भार आ गया है अब देखना होगा कि इस सीजन में जडेजा अपनी कप्तानी से क्या करिश्मा करते हैं ये वीडियो आपको कैसी लगी कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं देश और दुनिया की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा डिजिटल प्रेटफर्म टीवी नाइन भारत वर्ष